हेलो दोस्तों, अगर हम आपसे पूछें कि Xiaomi के स्मार्टफोन्स और इलेक्ट्रिक डिवाइसेस किसे नहीं पसंद तो शायद ही कोई इंसान होगा जिसका आंसर ना में हो। दुनिया भर में Xiaomi के इलेक्ट्रिक डिवाइसेस ग्राहकों को काफ़ी पसंद आते हैं और अब खुशखबरी यह है कि कंपनी ने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के सेगमेंट में भी अपना कदम रख दिया है। जी हाँ, कंपनी ने अपनी दो नई इलेक्ट्रिक मोपेड को मिडिल रेंज के स्मार्टफोन से भी कम कीमत के साथ लॉन्च कर दिया है और Xiaomi की इन इलेक्ट्रिक मोपेड्स के फीचर्स और स्पेसिफिकेशन जानने के बाद आप भी इनके दीवाने ज़रूर हो जाएंगे। तो फिर देर किस बात की है, चलिए शुरू करते हैं। पर उससे पहले आपसे गुजारिश करना चाहेंगे कि प्लीज़ आप हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वीडियोस मिस ना करें। वेल, इन दोनों मोपेड्स के नाम है Xiaomi A1 और Xiaomi A1 Pro। कंपनी ने इन दोनों मोपेड्स में अलग अलग बैटरी पैक का इस्तेमाल किया है। Xiaomi A1 में कंपनी ने 7.68 kWh की बैटरी का पैक का इस्तेमाल किया है और एक बार फुल चार्ज करने पर 60 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देती है। वहीं Xiaomi A1 Pro में कंपनी ने 9.6 kWh की एक्सटेंडेड बैटरी पैक का इस्तेमाल किया है और एक बार फुल चार्ज करने पर यह मोपेड 70 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देती है। इन दोनों मोपेड्स की टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा की है। एक और ख़ास बात यह है कि इन दोनों मोपेड्स में रिमूवेबल बैटरी पैक दिया गया है, जिसे आप मोपेड में से निकाल कर भी चार्ज कर सकते हैं। वहीं आप इन मोपेड्स को अपने घरेलू चार्जर से भी आसानी से चार्ज कर सकते हैं। 16 इंच के रिम वाली इस मोपेड के फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स दी गई हैं। हाँ हाँ पता है आप इनके फीचर्स जानने के बारे में बहुत बेताब हैं। तो बता दें कि Xiaomi की इन मोपेड्स में जीपीएस नेविगेशन टेक्नोलॉजी से लैस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। एक और ख़ास फीचर यह है कि इस मोपेड में वाइड एंगल कैमरा दिया गया है, जिससे आप अपनी राइड को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके लिए Xiaomi A1 Pro में मेमोरी बैंक दी गई है। वहीं Xiaomi A1 यानी बेस मॉडल में आपको एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड लगाना पड़ेगा। फाइनली अब कीमत की बात की जाए तो जैसा कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में ही कहा था कि इन मोपेड्स की कीमत मिडिल रेंज स्मार्टफोन से भी कम है। तो बता दें कि Xiaomi A1 की कीमत दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे चीनी युआन यानी करीब इकतीस हज़ार आठ सौ रुपये रखी गई है। वहीं Xiaomi A1 Pro की कीमत तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे चीनी युआन यानी करीब बयालीस हज़ार चार सौ रुपये रखी गई है। तो फ्रेंड्स, आपको Xiaomi की ये इलेक्ट्रिक मोपेड्स कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you very much.